नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है Fire-Boltt Ninja Pro Plus smart watch जो हाल ही में लॉन्च हुई है फ्लिपकार्ट पे और आपको मिलती है वन ट्रिपल नाइन में। तो हम करने वाले हैं इसका फुल सेटअप। तो हम देखेंगे स्टार्टिंग से लेकर एंड तक आपको किस तरीके से इसका सेटअप करना है, कौन कौन से फीचर्स आपको मिलते हैं इस वॉच में और इसके ऐप में। सबसे पहले बात करते हैं इसके मेन स्पेक्स की। तो इसमें है one point six nine inch का full touch display, thirty sports mode है। इसके अलावा इसमें है two forty into two eighty pixel resolution, two A T M waterproof, inbuilt games है, तीन गेम्स आपको मिल जाते हैं, फाइव डेज बैटरी लाइफ है। इसके अलावा इसमें S P O two, heart rate, camera control, music control, female health care, sedentary alert, sleep tracking ऐसे फीचर भी आपको इसमें मिल जाते हैं। तो सबसे पहले हम करेंगे इसकी Unboxing, देखेंगे बॉक्स के अंदर आपको क्या क्या चीजें मिलती है और बाद में हम करेंगे इसकी Pairing अपने स्मार्टफोन के साथ। दोस्तों ये है वो चीजें जो आपको मिलती है इस बॉक्स के अंदर। गाना प्लस सब्सक्रिप्शन तीन महीने के लिए, वाउचर, और फिर ये है कुछ नया बुक माई शो का वाउचर। नॉर्मली होता है जी फाइव का सब्सक्रिप्शन, लेकिन अब इन्होंने दिया है बुक माई शो का वाउचर। और फिर है बोल प्ले ऐप का मेंबरशिप वाउचर। इन सभी वाउचर को आपको रिडीम कैसे करना है, तो आपको जो अपनी वारंटी है इस वॉच की उसे एक्टिवेट करना है। उसके बाद आपको व्हाट्सएप से एक मैसेज आएगा फायरबोल्ट की तरफ से और आपको रिव्यू देना पड़ेगा इस वॉच का फ्लिपकार्ट पे, और उस रिव्यू की स्क्रीनशॉट आपको सेंड करनी है उन्हें व्हाट्सएप पे। फिर उसके बाद आपके ईमेल पे आपको मिलेंगे तीनों के कूपन कोड्स और फिर आप इन्हें रिडीम कर सकते हो। इसके बाद ये है वारंटी कार्ड। तो वारंटी को कैसे एक्टिवेट करना है यहाँ पे दिया गया है। मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है वारंटी को कैसे एक्टिवेट करना है, उसकी लिंक आपको नीचे मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। और ये है यूजर मैनुअल, मैग्नेटिक चार्जर और स्मार्ट वॉच। बात करते हैं चार्जिंग और बैटरी की, तो आपको इस तरीके से इसे चार्ज करना है, ये ऐसे अटैच हो जाता है और आपको चार्जिंग करने के लिए लगेंगे डेढ़ से दो घंटे टोटल। चार्जिंग करने के लिए आप पांच वॉट और दस वॉट का जो चार्जिंग अडाप्टर है उसका यूज कर सकते हो, या फिर आपके पास अगर पी सी या लैपटॉप है तो उसमें जो यू एस बी पोर्ट होता है उसके जरिए भी आप चार्जिंग कर सकते हो। जितना स्लो चार्जर होगा उतना बेहतर होता है स्मार्ट वॉच के बैटरी लाइफ के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए। बात करते हैं बैटरी बैकअप की, तो नॉर्मल यूसेज में आपको मिलेगा पांच दिन का बैटरी बैकअप। लेकिन अगर आप हेवी यूज करते हो, जैसे कि आपने अगर ऑटो हार्ट रेट को ऑन रखा होगा, बार बार आप वर्कआउट कर रहे हो, बार बार आप S P O two heart rate measure कर रहे हो, इसके अलावा आपने ब्राइटनेस को चार या पांच पे सेट किया है, तो आपको मिलेगा दो से तीन दिन का बैटरी बैकअप। बात करते हैं वॉच के Physical Overview की, तो ये जो डायल है ये है एल्यूमिनियम एलोय का, इसके अलावा मेटालिक बटन है, बैक पॉली कार्बोनेट प्लास्टिक का है, एस पी टू और हार्ट रेट सेंसर बैक में है। जो स्ट्रैप्स है सिलिकॉन के हैं, सॉफ्ट है लेकिन क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है। अगर आप ब्लैक कलर लोगे तो उस पर आसानी से डस्ट और पोलन अट्रैक्ट हो जाते हैं, तो आसानी से गंदे हो जाएंगे ये। हालांकि आप इन्हें रिमूव कर सकते हो क्लीन करने के लिए। तो रिमूव करने के लिए इस पिन को नीचे की ओर खींचना है, फिर बाहर करना है। इसे इंसर्ट करने के लिए नीचे के होल में इसे लाइन करना है पहले, फिर ऊपर की पिन को खींचना है नीचे और इसे अंदर करना है। इस तरीके से आप उसे इंसर्ट कर सकते हो। और जो बकल है ये मेटालिक का है, तो ये अच्छी बात है। तो हम इसे करेंगे स्विच ऑन। स्विच ऑन करने के लिए आपको पहले इसे चार्ज करना है हंड्रेड परसेंट, फिर आपको इस बटन पे लॉन्ग प्रेस करना है। जब Fire-Boltt का लोगो आ जाएगा तब आपको उंगली छोड़ देनी है, आपकी वॉच स्विच ऑन हो जाएगी। तो अब हम करेंगे इस वॉच की Pairing अपने स्मार्टफोन के साथ। इस वॉच को अपने फोन के साथ पेयर करने के लिए अपने फोन में आपको प्ले स्टोर में जाकर इस ऐप को डाउनलोड करना है, जिसका नाम है दाफिट। दाफिट इस ऐप को डाउनलोड कीजिए। उसके बाद आपको इसे करना है ओपन। आपको अपना जेंडर, बर्थडे यहाँ पे चूज करना है, डे, मंथ और ईयर। इसके बाद हाइट और फिर आपका वेट आपको यहाँ पे चूज करना है और फिर करिए टिक पे टैप, अलाउ कीजिए। सबसे पहले आपको जाना है डिवाइस के टैब पे, आपको इस पे टैप करना है, फिर करना है ऐड अ डिवाइस, अलाउ कीजिए। ब्लूटूथ ऑन हो जाएगा। आपको यहाँ पे आपकी वॉच शो करेगी। अगर नहीं कर रही है तो बैक जाइए, वापस कीजिए ऐड अ डिवाइस, वेट कीजिए, तो आपको शो करेगी वॉच जिसका नाम होगा F B B S W zero thirty two. आपको इस पर टैप करना है, फिर आपकी वॉच यहाँ पे पेयर हो जाएगी। आपको जब यहाँ पे बैटरी परसेंट शो करेगा समझ जाना कि आपकी वॉच पेयर हो चुकी है। अब आपकी वॉच पेयर हो चुकी है, आप देख सकते हो। तो सबसे पहले हम करेंगे वॉच फेस को चेंज, तो आपको इस पर टैप करना है। आपको मिलेंगे यहाँ पे एक साथ पांच वॉच फेसेस अपने वॉच पे, लेकिन आप इन्हें चेंज कर सकते हो। जैसे कि अब डिफॉल्ट यहाँ पे ये सेट किया गया है, लेकिन आप चाहो तो यहीं से चेंज कर सकते हो। इस तरीके से चेंज हो जाएगा। अगर आपको और डाउनलोड करने हैं तो आपको मोर वॉच फेस पे टैप करना है। यहाँ पे आपको मिलेंगे एक सौ पचास प्लस वॉच फेसेस। आपको वेट करना है, लोड होने देना है और जो भी वॉच फेस आपको डाउनलोड करना है उस पर आपको टैप करना है। अब वॉच में एक प्रॉब्लम क्या है कि बैटरी कितनी बची है आपको परसेंट में यहाँ पे शो नहीं करता, केवल यहाँ पे ऐसा आइकन होता है, लेकिन कितने परसेंट बैटरी बाकी है यहाँ पे शो नहीं कर रहा है। तो आप कोई ऐसा वॉच फेस डाउनलोड कीजिए जिसमें बैटरी परसेंट शो करे। तो आपको सबसे नीचे आना है, एक वॉच फेस है जिसमें बैटरी परसेंट शो करता है, तो ये है वो वॉच फेस जिसमें आपको बैटरी परसेंट शो करेगा। इसके अलावा ये भी है जिसमें आपको बैटरी परसेंट शो करेगा। आपको जिसे डाउनलोड करना है आपको उस पर टैप करना है और करना है डाउनलोड।
तो आपने जो भी डाउनलोड किया होगा इस तरीके से यहाँ पे सेट हो जाएगा। आप देख सकते हो बैटरी परसेंट भी यहाँ पे शो करता है। अब आपको अपनी कोई भी फोटो सेट करनी है तो आप वो भी कर सकते हो। तो आपको वॉच फेस थ्री के सामने लिखा होगा एडिट, आपको इस पर टैप करना है। एडिट पे सिलेक्ट पिक्चर पे टैप करना है। गैलरी को ओपन कीजिए, कोई भी फोटो आपको जो सेट करनी है उस पर टैप कीजिए। मान लो मुझे ये वाली फोटो सेट करनी है तो मैं इस पर टैप करूंगा और आप अपने हिसाब से जूम इन जूम आउट कर सकते हो। फिर आपको करना है टिक पे टैप। टाइम कहाँ पे शो करना है तो मैं चाहूंगा टाइम नीचे, तो आप अबव या बिलो कर सकते हो, ऊपर या नीचे। टाइम नीचे आ चुका है। इसके अलावा टाइम के ऊपर आपको क्या शो करना है तो टाइम के ऊपर आप डेट, स्लीप, हार्ट रेट और स्टेप्स में से कुछ भी शो कर सकते हो। मैं करूंगा डेट जो है वही रखूंगा और टाइम के नीचे मैं करूंगा स्टेप्स जो है वही। और फिर कलर आपको कौन सा शो करना है तो आप यहाँ पे कलर चूज कर सकते हो और फिर आपको करना है सेव। कलर जो है मतलब टेक्स्ट का कलर, जो भी टेक्स्ट है फोटो में इसमें कलर आपको कौन सा शो करना है आप यहाँ से कलर चूज कर सकते हो। तो इस तरीके से आप अपनी किसी भी फोटो को सेट कर सकते हो। आप देख सकते हो आपकी फोटो यहाँ पे सेट हो चुकी है वॉच फेस पे। फिर है नोटिफिकेशन, तो अगर आप चाहते हो कॉल्स और मैसेज की जो नोटिफिकेशन है वो शो करे तो आपको इस पर टैप करना है। फिर आपको फोन पे इनेबल करना है, अलाउ कीजिए। परमिशंस को अलाउ करोगे तभी आपको कॉल्स शो करेंगे, मैसेज के लिए भी अलाउ कीजिए। और फिर कौन कौन से ऐप्स की आपको देखनी है नोटिफिकेशन, आपको उन ऐप्स को इनेबल करना है। मैं चाहता हूँ ट्विटर इनेबल कीजिए, दा फिट को अलाउ कीजिए, अलाउ कीजिए, बैक जाइए। फिर मैं चाहता हूँ व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम, तो जो ऐप्स की आप देखना चाहते हो नोटिफिकेशन आपको उन्हें ऑन करना है। अगर आप चाहते हो आपको सभी ऐप्स की नोटिफिकेशन देखनी है तो आपको अदर्स को ऑन करना है। अगर आप अदर्स करोगे तो सभी ऐप्स की नोटिफिकेशन आपको शो करेंगी वॉच में। लेकिन जितने ज्यादा ऐप्स आप इनेबल करोगे उतनी ज्यादा बैटरी ड्रेन होती है, इसलिए जो काम के हैं आपको उन्हीं को ऑन करना है। दोस्तों अब देखते हैं अगर आपको कोई भी कॉल आता है तो किस तरीके से आपके वॉच में शो करेगा। तो कॉल आ चुका है, कॉन्टैक्ट का नाम शो करेगा अगर आपने सेव किया होगा तो, या फिर नंबर अगर सेव नहीं किया होगा तो यहां से आप इस कॉल को कट कर सकते हो। और अगर आपको इस कॉल को म्यूट करना हुआ यहां से वॉच में से तो आपको इस पे टैप करना है। यहां से म्यूट होगा, फोन से म्यूट नहीं होगा। फोन में रिंगिंग अभी भी चल रही है। दोस्तों अब देखते हैं अगर आपको कोई भी एस एम एस आता है तो किस तरीके से शो करेगा। एस एम एस रिसीव हो चुका है लेकिन वॉच में डिस्प्ले ऑन हुआ नहीं है, केवल वॉच वाइब्रेट हुई है। डिस्प्ले ऑन होना चाहिए था लेकिन डिस्प्ले इसमें ऑन होता नहीं है जब भी एस एम एस आता है तब। हालांकि जैसे आप स्क्रीन को ऑन करोगे तो ये है वो मैसेज जो आपने रिसीव किया है, कौन से कॉन्टैक्ट से आया है और क्या मैसेज है आप यहाँ पे देख सकते हो। अगर आपने इसे देखना मिस कर दिया तो आपको फिर स्वाइप अप करना है और ये है वो मैसेज जो आपने रिसीव किया है, आपको उस पर टैप करना है, आप उसे रीड कर सकते हो। हिंदी फॉन्ट सपोर्ट करते हैं लेकिन इमोजी सपोर्ट नहीं करते और पूरा मैसेज शो नहीं करेगा। पांच से छह लाइन यहाँ पे शो करेंगी, आप उन्हें रीड कर सकते हो।
दोस्तों अब देखते हैं अगर आपको कोई भी व्हाट्सएप मैसेज आता है तो किस तरीके से शो करेगा। व्हाट्सएप मैसेज आ चुका है, अभी भी डिस्प्ले इसका ऑन हुआ नहीं है, तो एक इश्यू है, डिस्प्ले ऑन होता नहीं है इसमें, हालांकि वाइब्रेट होती है वॉच। तो आप फिर प्रेस करके बटन पे देख सकते हो, यह है आपका व्हाट्सएप मैसेज जो आपने रिसीव किया है आपकी वॉच पे। इस तरीके से आप रीड कर सकते हो। और आपको पता है अगर आपने इसे मिस कर दिया तो स्वाइप अप कीजिए और आपको मिलेंगे सभी मैसेज यहाँ पे, आप उन्हें रीड कर सकते हो उस पर टैप करके। दोस्तों आगे है अलार्म का ऑप्शन। अगर आप इस पर टैप करोगे तो आप एक साथ यहाँ पे तीन अलार्म्स को ऐड कर सकते हो। आपको टैप करना है, टाइम सेट करना है, आवर और मिनट। इसके बाद आपको डे सिलेक्ट करना है, कौन से दिन के लिए आपको इस अलार्म को प्ले करना है। उसके बाद आपको करना है सेव और यहाँ से आप इसे ऑन ऑफ कर सकते हो। इस तरीके से आप तीन अलार्म्स को ऐड कर सकते हो। यहाँ पे जो भी अलार्म्स आप ऐड करोगे आप अपनी वॉच में उसे देख सकते हो टाइम के साथ। इसके अलावा आप अपनी वॉच में ही इन्हें ऑन ऑफ भी कर सकते हो और जब ये टाइम आएगा तब आपकी वॉच पे वाइब्रेशन के साथ अलार्म का अलर्ट आएगा। इसके बाद आगे है शटर का ऑप्शन। तो अगर आप इस पर टैप करोगे तो आपके वॉच में ऑन होगा शटर बटन। फिर आप अपने फोन में जो कैमरा है उससे कंट्रोल कर सकते हो अपने वॉच के जरिए। आपको इस पर टैप करना है और आप देखोगे यहाँ पे शटर बटन ओपन हो चुका है। आपको इस पर टैप करना है। आप टैप करके या फिर शेक करके फोटो को कैप्चर कर सकते हो। आपको इस तरीके से टैप करना है। आप देख सकते हो तीन सेकंड का टाइमर होगा और फोटो कैप्चर हो जाएगी। आप यहाँ से कैमरा को रोटेट कर सकते हो, यहाँ से फ्लैश को ऑन ऑफ कर सकते हो। आप शेक करोगे फिर भी फोटो कैप्चर हो जाएगी। तो आप टैप करके या शेक करके फोटो कैप्चर कर सकते हो इस तरीके से। फिर आगे है अदर्स का ऑप्शन। इसमें पहला है फाइंड डिवाइस। अगर आप इस पर टैप करोगे तो आपकी वॉच में जो डिस्प्ले होगा ऑन हो जाएगा और आपकी वॉच करेगी वाइब्रेट तीन बार। आप देखोगे डिस्प्ले ऑन हो चुका है और तीन बार वाइब्रेट हुई है। तो अगर आपकी वॉच कहीं पे पास में पड़ी है तो आप इस तरीके से उसे ढूंढ सकते हो। आगे है टाइम फॉर्मेट। आप यहाँ पे टाइम चेंज नहीं कर सकते, लेकिन टाइम का जो फॉर्मेट है ट्वेल्व our या फिर ट्वेंटी फोर आवर, इस तरीके से आप चेंज कर सकते हो। आपको जिस फॉर्मेट में टाइम को शो करना है वॉच में, आपको उसे सिलेक्ट करना है और करना है डन। फिर यूनिट आपको मैट्रिक ही रखना है। डी एन डी का ऑप्शन है यहाँ पे। अगर आप इसे ऑन करोगे आपको यहाँ पे टाइम सेट करना पड़ता है कि कब से जो फीचर है ऑन होना चाहिए और कब ये एंड होना चाहिए। और जब आप इसे ऑन करोगे तो उस टाइम पीरियड के दौरान आपकी वॉच में कोई भी अलर्ट, कॉल या नोटिफिकेशन नहीं आएगा, कोई भी वाइब्रेशन नहीं होगा। फिर आगे है रिमाइंडर्स टू मूव, मतलब कि सेडेंटरी अलर्ट। अगर आप इसे ऑन करोगे तो सुबह के दस से लेकर रात के दस बजे तक अलर्ट काम करेगा। मतलब कि आप अगर एक घंटे के लिए बिना किसी एक्टिविटी के बैठे हुए हो ऐसे ही आइडल, तो आपको आएगा अलर्ट कि अब आपको उठना चाहिए, चलना चाहिए, तो आप इसे ऑन कर सकते हो। फिर आगे है कंटिन्यूअस हार्ट रेट डिटेक्शन।
आपको इसे ऑन करना है अगर आप चाहते हो जो हार्ट रेट है आपकी वॉच में अपने आप मेजर होता रहे twenty four by seven automatically, तो आपको इसे ऑन करना है। लेकिन अगर आप इसे ऑन करोगे तो आपके वॉच में हार्ट रेट तो मेजर होगा ही ऑटोमेटिकली, लेकिन बैटरी ज्यादा यूज होगी, तो इसलिए मैंने इसे ऑफ रखा है। तो अगर आपको बैटरी सेव करनी है तो आप इसे ऑफ रख सकते हो। फिर आगे है कंट्रोल फोन म्यूजिक। अगर आप इसे ऑन करोगे तो आप अपनी वॉच के जरिए अपने फोन में जो म्यूजिक है उससे कंट्रोल कर सकते हो। फिर है बैटरी सेविंग का फीचर। अगर आप इसे ऑन करोगे तो आप ज्यादा बैटरी को सेव कर सकते हो। इसे ऑन करने से दो चीजें होंगी, एक तो आपकी वॉच में ब्राइटनेस सबसे कम हो जाएगी और जो क्विक व्यू है मतलब कि रेस्ट टू वेक का फीचर वो भी ऑफ हो जाएगा। लैंग्वेज आपको इंग्लिश रखनी है। ऑटो लॉक आप यहाँ पे ट्वेंटी सेकंड तक रख सकते हो, मतलब कि एक बार अगर आपका डिस्प्ले ऑन होता है तो कितने सेकंड तक ये ऑन रहना चाहिए उसे कहते हैं ऑटो लॉक। अगर मैं यहाँ पे करूंगा ट्वेंटी सेकंड तो ट्वेंटी सेकंड तक डिस्प्ले ऑन रहेगा, ट्वेंटी सेकंड के बाद डिस्प्ले ऑफ हो जाएगा। फिर यहां से आप अपनी वॉच को रिसेट भी कर सकते हो। आगे है क्विक व्यू मतलब कि रेस्ट टू वेक का फीचर। तो मान लो आपको इसे ऑन करना है और करना है ऑल डे। आप यहाँ पे टाइम भी सेट कर सकते हो कि ये जो फीचर है कौन से टाइम के दौरान आपको यूज करना है। जो टाइम आप सेट करोगे उसी टाइम के दौरान ये फीचर काम करेगा। तो क्विक व्यू का मतलब होता है रेस्ट टू वेक, मतलब कि मान लो आप अगर अपनी वॉच को ऊपर उठाओगे, टिल्ट करोगे, डिस्प्ले इसका ऑन होगा, आप देख सकते हो, उसे कहते हैं क्विक व्यू। फिर आगे है ड्रिंक वाटर रिमाइंडर। तो अगर आपको पानी पीने का रिमाइंडर ऐड करना है तो आप उसे भी इनेबल कर सकते हो। आपको इसे ऑन करना है। स्टार्ट टाइम मतलब सुबह के कितने बजे से लेकर आपको ये जो रिमाइंडर है स्टार्ट करना है। मैं चाहता हूँ सुबह के आठ बजे से लेकर ये स्टार्ट होना चाहिए। और कितनी बार आपको पानी पीना है दिन में, तो मान लो मुझे पीना है नौ बार, तो मैं करूंगा नौ बार, डन करिए। और हर कितने घंटे के बाद आपको पानी पीना है, तो मैं करूंगा मान लो वन ट्वेंटी मिनट, मतलब हर एक दो घंटे के बाद मुझे पानी पीने का रिमाइंडर आएगा सुबह के आठ बजे से लेकर, और ये होगा नौ बार। फिर है हार्ट रेट वार्निंग। तो ये बाय डिफॉल्ट होता है वन नाइंटी थ्री, मतलब कि अगर आपका हार्ट रेट कभी भी वन नाइंटी थ्री के ऊपर पहुंचता है तो आपको आएगा अलर्ट, अगर आप इसे ऑन नहीं करते हो तो। लेकिन अगर आप इसे ऑन करोगे तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे जो लिमिट है उससे ऐड कर सकते हो। अगर मैं चाहूँ वन फिफ्टी तो मैं सेट करूंगा वन फिफ्टी, तो वन फिफ्टी पे अगर मेरा हार्ट रेट पहुंचता है तो मुझे आएगा अलर्ट। फिर है वेदर का ऑप्शन। तो अगर आपको वेदर देखना हुआ अपनी वॉच में आज का और अगले पांच दिन का, तो आपको इसे ऑन करना है। और टेम्परेचर सिस्टम आपको सेल्सियस ही रखना है। सिटी आपको अपनी सर्च करनी है या फिर आपका जो पिन कोड है आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो। तो जैसे मान लो अगर मैं मुंबई करता हूँ तो मुंबई यहाँ पे शो करेगा, आपको इस पर टैप करना है और मुंबई का जो वेदर है शो करेगा आपकी वॉच में। और फिर लास्ट में है यहाँ पे फिजियोलॉजिकल साइकिल रिमाइंडर, ये है फीमेल लोगों के लिए। तो अगर आप एक फीमेल हो तो आप इसका यूज कर सकते हो अपने पीरियड को ट्रैक करने के लिए, तो आपको इसे ऑन करना है।
इसके बाद साइकिल डे कितना होता है, नॉर्मली अट्ठाईस या उनतीस डेज का होता है, आप अपने हिसाब से यहाँ पे चूज कर सकते हो। मेंस्ट्रुअल डेज मतलब कितने दिन के लिए आपको पेन रहता है, आपको उस दिन को मतलब पांच या छह दिन आपको सेट करना है। और लास्ट टाइम कब आया था आपको पीरियड, आपको वो डेट यहाँ पे सेट करनी है। रिमाइंडर मोड आपको करना है मेंस्ट्रुअल, तो आप करिए मेंस्ट्रुअल पीरियड के लिए। और फिर आपको रिमाइंडर टाइम, अब जो रिमाइंडर आएगा आपको जिस दिन को आपने ऐड किया है उसके अट्ठाईस दिन बाद आएगा रिमाइंडर की आपका जो पीरियड है आने वाला है। और आपको ये रिमाइंडर कब आना चाहिए, तो आप जो टाइम है सुबह का वो सेट कर सकते हो कि सुबह में दस बजे मुझे अब रिमाइंडर आएगा नेक्स्ट मंथ जब पीरियड आने वाला होगा तब। और यहाँ पे आप कैलेंडर देख सकते हो कि कब लास्ट टाइम आया था और आने वाला कब है। आप मंथ को यहाँ से चेंज कर सकते हो इस तरीके से, और आपको मिलेगा यहाँ पे कैलेंडर पीरियड के लिए। फिर जैसे आप बैक जाओगे तो आपको मिलेगा अपग्रेड का ऑप्शन। तो अगर यहाँ पे अपडेट अवेलेबल है तो आपको करना है अपडेट। अभी ये अप टू डेट है तो यहाँ पे कोई भी अपडेट अवेलेबल नहीं है, लेकिन है तो आप उसे डाउनलोड कर सकते हो। अब बात करते हैं my profile के टैब की। तो जैसे आप टैप करोगे लास्ट टैब पे तो ये है प्रोफाइल का ऑप्शन। अगर आप इस पे टैप करोगे तो आप यहाँ से अपना gender, birthday, height, weight, step length change कर सकते हो जब चाहे तब। फिर आगे है गोल का ऑप्शन, मतलब कि आपको रोजाना कितने स्टेप्स चलने हैं तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। मैं चाहता हूँ दिन में मुझे पाँच हज़ार स्टेप्स चलने हैं, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे गोल सेट कर सकते हो। और लास्ट में आगे है यहाँ पे गूगल फिट का ऑप्शन। तो अगर आप चाहते हो आपका जो डेटा है इस ऐप में, जैसे कि स्टेप्स, आपके डिस्टेंस और किलो कैलोरी, वो डेटा अगर आपको सिंक करना है गूगल फिट में तो आप सिंक कर सकते हो, कनेक्ट कर सकते हो। जो भी डेटा इस ऐप में स्टोर होगा, स्टेप्स, डिस्टेंस, किलो कैलोरी, वो डेटा आपको मिलेगा गूगल फिट के ऐप में। तो आपको करना है कनेक्ट। इसके बाद जो गूगल फिट ऐप है वो सिंक हो जाएगा। फिर ये जो लिखा हुआ है बैकग्राउंड ऑपरेशन प्रोटेक्शन गाइड, इसका मतलब है कि आपको अपने ऐप को लॉक करना है। तो आपको जाना है रिसेंट ऐप में और आपको यहाँ पे करना है लॉक this app. Lock का आइकन होगा इस तरीके से। तो ये सैमसंग का फोन है, इसमें ऐसा होता है, आपके फोन में भी होगा लॉक this app. तो आपको लॉक करना है, मतलब कि जो ऐप होगा बैकग्राउंड में हमेशा रन करता रहेगा, बैकग्राउंड से रिमूव नहीं होगा, मतलब कि आपकी वॉच कभी भी डिस्कनेक्ट नहीं होगी अगर दस मीटर के रेंज में होती है तो। बात करते हैं होम पेज की। तो जैसे आप टैप करोगे पहले टैब पे तो ये है एक्टिविटी पेज। इसमें आप जो भी देख रहे हो ये है आज का डेटा। पहले स्टेप्स, मतलब कि आज आप कितने स्टेप्स चले हो, कितना डिस्टेंस आपने कवर किया है, कितनी किलो कैलोरी बर्न की है और कितने मिनट के लिए आप चले थे। और आप स्लाइडर पे स्लाइड करके यहाँ पे चेक कर सकते हो कितने बजे आपने कितने स्टेप चले थे। इस तरीके से यह day wise, week wise, month wise आप चेक कर सकते हो। अगर आपको किसी भी दिन का रिकॉर्ड चेक करना हुआ तो आपको यहाँ पे टैप करना है और मान लो मुझे इस डेट का करना है तो उस डेट पे टैप करिए, उस डेट का आपको रिकॉर्ड यहाँ पे शो करेगा इस तरीके से।
फिर आगे है स्लीप डेटा। तो अगर आप सोते हुए अपनी वॉच को पहनते हो तो आपका जो स्लीप डेटा है वो भी रिकॉर्ड होता है। आपको इस पर टैप करना है, कितने बजे आप सोए थे यहाँ पे शो करता है और कितने बजे आप जागे थे यहाँ पे शो करता है, कितने घंटे के लिए आप टोटल सोए थे। Deep sleep, light sleep, rapid eye movement और अवेक टाइम यहाँ पे मेजर होता है। आप स्लाइडर पे स्लाइड करके चेक कर सकते हो कि जो स्लीप है कौन सी है और कितने मिनट के लिए थी। फिर आपको यहाँ पे ग्राफ वाइज शो करेगा डीप स्लीप, लाइट स्लीप और रैपिड आई मूवमेंट कितने टाइम के लिए था। रैपिड आई मूवमेंट का मतलब होता है कि रेम, जब आप सोते हो, सपने देखते हो, जब आप सबकॉन्शियस माइंड में होते हो तब आपकी आंखें मूव करती है सोने के दौरान, तो उसे कहते हैं रैपिड आई मूवमेंट, वो भी मेजर होता है। और आपका स्लीप क्वालिटी स्कोर यहाँ पे शो करेगा कौन से लेवल पे है। ये है day wise, week wise, month wise, आप चेक कर सकते हो ग्राफ पे टैप करके। अगर आपको किसी भी दिन का रिकॉर्ड चेक करना हुआ तो आपको इस पे टैप करना है और आप किसी भी दिन पे टैप करके उस दिन का रिकॉर्ड चेक कर सकते हो इस तरीके से। फिर आगे है हार्ट रेट डेटा। तो अगर आपने अपना हार्ट रेट मेजर किया होगा अपनी वॉच में तो यहाँ पे शो करेगा। आपने लास्ट टाइम कब किया था मेजर, कितना आया था, यहाँ पे शो करता है। टैप करोगे तो पिछले सात बार आपने जो मेजर किया था यहाँ पे शो करता है। आप यहाँ से भी मेजर का कमांड दे सकते हो, वॉच में स्टार्ट हो जाएगा मेजर होना, आप देख सकते हो, यहाँ से एंड भी कर सकते हो। इसके अलावा आपने अब तक जितने भी बार मेजर किया है हार्ट रेट, आपको सभी को देखना हुआ एक साथ, तो यहाँ पे टैप कीजिए, आप देख सकते हो आपने अब तक जितने भी मेजर किए हैं यहाँ पे शो करेंगे और आपने कितने बजे मेजर किया था, कौन सी तारीख को मेजर किया था और कितना आया था रिजल्ट यहाँ पे शो करता है। इसके बाद है ब्लड ऑक्सीजन। तो अगर आपने S P O two measure किया होगा अपनी वॉच में तो यहाँ पे शो करेगा। लास्ट टाइम आपने कब मेजर किया था, कितना आया था, यहाँ पे शो करता है। टैप करोगे तो लास्ट सेवन टाइम जो भी आपने मेजर किए थे यहाँ पे शो करता है। आप मेजर यहाँ से कमांड दे सकते हो, आपकी वॉच में स्टार्ट हो जाएगा मेजर होना। एंड कीजिए। और आपने अब तक जितनी भी बार मेजर किया है एस पी ओ टू को, अगर आपको देखना हुआ एक साथ तो आपको इस पर टैप करना है और ये है वो डेटा, कौन सी तारीख को आपने मेजर किया था, कितने बजे मेजर किया था और कितना रिजल्ट आया था, आप यहाँ पे चेक कर सकते हो डिटेल में। फिर है आउटडोर रनिंग। तो आपको पता होगा आपकी वॉच में जी पी एस तो नहीं है, तो अगर आपको जी पी एस का यूज करके रनिंग करना हुआ तो आप इसका यूज कर सकते हो। आपको अपने फोन को साथ में लेकर दौड़ना पड़ेगा, जिसे कहते हैं आउटडोर रनिंग। तो आपको इस पर टैप करना है और करना है टर्न ऑन और आपको करना है allow all the time. Back आइए, स्टार्ट कीजिए, आपके फोन में जी पी एस ऑन हो जाएगा और आप लाइव रूट के साथ रनिंग कर सकते हो। तो अगर आपको देखना हुआ आप कौन से रूट पे रनिंग कर रहे हो तो आपको मैप पे टैप करना है और आपको यहाँ पे शो करेगा आपका लाइव रूट, जिस रूट पे आप रनिंग कर रहे हो उस रूट पे। और नॉर्मल पे जाइए और यहाँ पे डिस्टेंस आपका शो होगा, कितना टाइम हुआ है, कैलोरी कितनी बर्न हुई है, आपका पेस कितना है। पेस का मतलब होता है कि अगर आप एक किलोमीटर डिस्टेंस कवर करोगे तो आपको कितना मिनट लगेगा। और स्टेप्स यहाँ पे शो करते हैं। अगर आपको इसे एंड करना हुआ तो लॉन्ग टैप कीजिए और ये एंड हो जाएगा, स्टॉप कीजिए।
तो इस तरीके से आप अपना रूट देख सकते हो, लाइव रूट। अभी मैंने रनिंग की नहीं है तो इसलिए यहाँ पे शो नहीं कर रहा है, लेकिन अगर आप आउटडोर में रनिंग करोगे तो आपको आपका जो रूट है वो भी शो करेगा। फिर आपने आज जो भी एक्टिविटी की है यहाँ पे शो करता है। आज मैंने इंडोर रनिंग, इंडोर वॉकिंग किया है, कितने बजे किया है यहाँ पे शो करता है। अगर आपको इससे डिटेल में जानना हुआ तो इस पर टैप कीजिए और आपका यहाँ पे शो करेगा एवरेज हार्ट रेट। लेकिन मेरे हिसाब से ये हार्ट रेट सही नहीं है। हार्ट रेट इससे ज्यादा पहुंचा था मेरा, शायद हंड्रेड के करीबन, लेकिन यहाँ पे मैक्सिमम शो कर रहा है अट्ठासी, ये गलत है। तो मुझे लगता है वर्कआउट के दौरान जो हार्ट रेट मेजर होता है वो सही से मेजर नहीं होता है। लेकिन आपने जो मेजर किया था वो कब किया था, कितने बजे किया था, कितने टाइम के लिए किया था, कितने स्टेप्स आपने चले थे, डिस्टेंस आपने कितना कवर किया था, किलो कैलोरी कितनी बर्न हुई थी, स्पीड आपकी कितनी थी किलोमीटर पर आवर में, पेस आपका कितना था और आपका एवरेज हार्ट रेट कितना था, और आपका जो हार्ट रेट था वो कौन से लेवल पे कितने टाइम के लिए था यहाँ पे शो करता है। और आपने अब तक जितने भी वर्कआउट किए आपको सभी को एक साथ देखना हुआ तो आपको लुक मोर ट्रेनिंग डेटा पे टैप करना है और ये है वो सभी वर्कआउट जो मैंने किए थे, कौन सा था वर्कआउट, कितने टाइम के लिए किया था, कौन सी तारीख को किया था और कितने बजे किया था यहाँ पे शो करता है। अगर आप टैप करोगे तो आप उसका डिटेल यहाँ पे चेक कर सकते हो इस तरीके से। दोस्तों ये थे वो फीचर्स और सेटिंग्स जो आपको देखने मिलते हैं इस ऐप में। अब हम देखेंगे आपको वॉच में कौन कौन से फीचर्स और सेटिंग्स देखने मिल जाते हैं। दोस्तों वॉच में आपको मिलती है एक बटन राइट साइड में, जिसके तीन काम। अगर आप होम पेज पे हो, ऐसे में अगर आप इस पे प्रेस करोगे तो आप एक्सेस कर सकते हो मेन मेनू को इस तरीके से। ये है मेन मेनू जिसमें आपको मिलेंगे सभी ऑप्शंस और सेटिंग्स। तो इस तरीके से आपको मेन मेनू को एक्सेस करना है। अगर आप किसी भी मेनू में एंटर करते हो और वहां से अगर आपको बैक आना हुआ तो आपको प्रेस करना है बटन पे और आप बैक आ सकते हो इस तरीके से। और एक तरीका है बैक आने का, तो मान लो आप किसी भी मेनू में एंटर करते हो तो बैक आना हुआ तो ऐसे स्वाइप करना है, राइट में स्वाइप कीजिए और आप बैक आ सकते हो। और अगर आप इस बटन पे लॉन्ग प्रेस करोगे तो आपको मिलेगा स्विच ऑफ करने का ऑप्शन और आप टिक पे टैप करके अपनी वॉच को स्विच ऑफ कर सकते हो। अगर आप होम पेज पे स्वाइप डाउन करोगे तो आपको मिलेगा कंट्रोल सेंटर। सबसे पहला है D N D, do not disturb mode. अगर आप इसे ऑन करोगे तो आपकी वॉच में कोई भी अलर्ट नहीं आएगा, कोई भी वाइब्रेशन नहीं होगा और कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आएगी। इसके अलावा जो रेस्ट टू वेक का फीचर है वो भी काम नहीं करेगा। फिर है ब्राइटनेस कंट्रोल का ऑप्शन, तो आप यहाँ से पांच लेवल तक ब्राइटनेस को एडजस्ट कर सकते हो। आपको यहाँ से कम करना है और यहाँ से आपको इसे इंक्रीज करना है, दो, तीन, चार और पांच। इस तरीके से आप पांच लेवल तक जो ब्राइटनेस है उसे सेट कर सकते हो। बैक आइए, फिर आगे है टाइमर का ऑप्शन, तो आप यहाँ से टाइमर को सेट कर सकते हो अलग अलग मिनट और घंटे के हिसाब से, या फिर आप कस्टमाइज पे टैप कीजिए और यहाँ पे हर एक मिनट का यहाँ पे मिलेगा आपको दस, बीस, तीस, चालीस और दो घंटे तक आप मैक्सिमम टाइमर सेट कर सकते हो। आपको टैप करना है और प्ले करना है, टाइमर यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा।
स्टॉप कीजिए। फिर है कैमरा शटर, अगर आप इस पर टैप करोगे और वापस टैप करोगे तो आपके फोन में कैमरा ओपन होगा और आप टैप करके या शेक करके फोटो को कैप्चर कर सकते हो। लेकिन ये कब काम करेगा, जब आपके फोन में ये ऐप ओपन होगा तब। अगर आपके फोन में ऐप ओपन नहीं होगा, ठीक है, तो अब आपके फोन में जो ऐप होगा वो ओपन नहीं होगा, तो आपको मिलेगी एक नोटिफिकेशन, आपको उस नोटिफिकेशन पे टैप करना है, उसके बाद कैमरा ओपन होगा और फिर आप फोटो को कैप्चर कर सकते हो। फिर है टॉर्च का ऑप्शन, तो आप यहाँ से टॉर्च को ऑन ऑफ कर सकते हो, ऑन और ऑफ। बैक जाइए और ये है सेटिंग्स का ऑप्शन, इसमें पहला ऑप्शन है डिस्प्ले का, इसमें है ब्राइटनेस, तो आप यहाँ से भी ब्राइटनेस को एडजस्ट कर सकते हो। फिर है ऑटो स्लीप, मतलब जो डिस्प्ले है कितने सेकंड तक आपको ऑन रखना है, हमने किया है ट्वेंटी सेकंड, आपको पता होगा, आप यहाँ से भी चेंज कर सकते हो। तो मैंने अब यहाँ पे ट्वेंटी सेकंड किया है, ट्वेंटी सेकंड तक यहाँ पे डिस्प्ले ऑन रहेगा। फिर है वॉच फेस, तो आप यहाँ से वॉच फेस को चेंज कर सकते हो, स्वाइप कीजिए, इस तरीके से आपको वॉच फेस को चेंज करना है। आपको लगता है कि मुझे ये सेट करना है तो उस पर टैप कीजिए, ये सेट हो जाएगा। अगर आप होम पेज पे लॉन्ग टैप करोगे तो यहाँ से भी आप वॉच फेस को चेंज कर सकते हो, आपको स्वाइप करना है इस तरीके से और आपको जो सेट करना है उस पर टैप कीजिए, वो सेट हो जाएगा। फिर है मेन्यू, तो जो हमने देखा था मेनू, जैसे कि ये मेन मेनू, ये है मेन मेनू, ये है ग्रिड व्यू में, इसे कहते हैं ग्रिड व्यू। आप इस तरह के सभी मेनू और ऑप्शंस को एक्सेस कर सकते हो, आपको टैप करना है और ओपन हो जाएगा। लेकिन आप उसे चेंज कर सकते हो, तो हम चाहते हैं उसे लिस्ट व्यू में शो करना, तो हम करेंगे लिस्ट व्यू। अब आपको शो करेगा इस तरीके से, ये है लिस्ट व्यू वर्टिकल में, तो आपको जो सेट करना है उस तरीके से सेट कर सकते हो। फिर ये डी एन डी, तो आप यहाँ से भी do not disturb को ऑन कर सकते हो। लो पावर मोड मतलब बैटरी सेविंग, अगर आप इसे ऑन करोगे तो ब्राइटनेस कम हो जाएगी और जो रेस्ट टू वेक का फीचर है वो भी काम नहीं करेगा। फिर ये सिस्टम, तो इसमें आपको मिलेंगे तीन ऑप्शन। रिस्टार्ट आप यहाँ से कर सकते हो, अपनी वॉच को स्विच ऑफ भी कर सकते हो और अपनी वॉच को यहाँ से आप रिसेट भी कर सकते हो। अगर आप स्वाइप अप करोगे तो आपको मिलेंगे यहाँ पे मैसेज आपके जो भी आपने रिसीव किए हैं। आप यहाँ पे एक साथ पांच मैसेज को देख सकते हो। अगर आपको किसी को भी डिटेल में पढ़ना हुआ तो आपको उस पर टैप करना है और आप उसे यहाँ से डिटेल में पढ़ सकते हो। अगर आपको सभी को एक साथ क्लियर करना हुआ तो आपको मिलेगा क्लियर ऑल का ऑप्शन। आप एक एक को क्लियर नहीं कर सकते, आपको करना पड़ेगा सभी को एक साथ क्लियर ऑल। और अगर आप स्वाइप करोगे राइट में इस तरीके से तो आपको मिलेगा स्प्लिट व्यू, टाइम कितना हुआ है, डेट कितनी है, वेदर कितना है यहाँ पे शो करता है। और आपने जो भी ऐप्स यूज किए हैं मोस्टली वो यहाँ पे शो करेंगे। तो ये यहाँ पे शो करेंगे छह ऐप्स और ये चेंज होते रहते हैं। अब यहाँ पे वर्कआउट, फाइंड my phone या एक्टिविटीज, सेटिंग्स, गेम और टॉर्च का ऑप्शन शो करता है। अगर मैं मान लो अब ओपन करता हूँ हार्ट रेट को, ठीक है, और फिर अगर मैं देखूंगा अब तो यहाँ पे अब हार्ट रेट शो करेगा, क्योंकि मैंने अब रिसेंटली हार्ट रेट को ओपन किया था। इस तरीके से यहाँ पे चेंज होते रहते हैं ऐप्स आपके यूसेज के हिसाब से। और अगर आप स्वाइप करोगे लेफ्ट में तो ये है एक्टिविटी पेज, आपको यहाँ पे ग्राफ वाइज शो करेगा। अगर आप स्वाइप करोगे तो स्टेप्स आप कितने चले हो आज, कितना डिस्टेंस आपने कवर किया है किलोमीटर में और कितनी किलो कैलोरी एनर्जी आपने बर्न की है। इसके बाद आगे है स्लीप डेटा, कितने घंटे आप सोए थे, कितने बजे आप सोए, कितने बजे आप जागे, यहाँ पे शो करता है graph wise. Deep sleep, light sleep कितने घंटे की थी यहाँ पे शो करता है। फिर इसके बाद आगे है हार्ट रेट, तो आप यहाँ से मेजर कर सकते हो आज का मैक्सिमम मिनिमम कितना था यहाँ पे शो करेगा। मेजर करने के लिए आपको इस पर टैप करना है और मेजर होगा। और अगर आपने ऑटो हार्ट रेट को ऑन किया होगा तो यहाँ पे ग्राफ वाइज भी शो करेगा। स्वाइप अप करोगे तो आपका हार्ट रेट कौन से लेवल पे है यहाँ पे शो करता है। फिर आगे जाओगे तो ये है म्यूजिक प्लेयर, आपको टैप करना है प्ले पे, आपके फोन में प्ले होगा। अगर नहीं हुआ प्ले तो आपको अपने फोन में जो म्यूजिक प्लेयर है उसे ऑन करना है, फिर प्ले करना है, पॉज करिए, क्लोज कीजिए। अब आप प्ले करोगे तो प्ले होगा। Next, previous, volume up down कर सकते हो यहाँ से। कौन सा सॉन्ग प्ले हो रहा है उसका टाइटल भी यहाँ पे शो करता है। फिर इसके आगे है ऐड कंपोनेंट्स, मतलब जो ये शॉर्टकट्स है इस तरीके से आप इन्हें ऐड कर सकते हो। तो आपको प्लस के साइन पे टैप करना है। यहाँ पे आपको मिलेंगे अलग अलग शॉर्टकट्स, जैसे कि S P O two, weather, workout, message, shutter, breathe, alarm, stopwatch और गेम। आपको अगर ऐड करना है एस पी ओ टू को तो आपको टैप करना है, उस पर ऐड हो जाएगा। मुझे ऐड करना है वेदर, तो वेदर पे टैप कीजिए, ऐड हो जाएगा। इस तरीके से आपको जो ऐड करने हैं आप उन्हें ऐड कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। तो हमने अब ये नए ऐड किए हैं एस पी ओ टू, आप टैप कीजिए, S P O two measure हो जाएगा। मैक्सिमम आज का मिनिमम कितना है शो करेगा और लास्ट सेवन टाइम जो आपने मेजर किए थे ग्राफ वाइज यहाँ पे शो करेंगे। और फिर इसके आगे है वेदर इंफॉर्मेशन, तो अभी का कितना है फिलहाल, आज का मैक्सिमम और मिनिमम कितना रहेगा। स्वाइप अप कीजिए और अगले पांच दिन का आप यहाँ पे मैक्सिमम मिनिमम के साथ जो वेदर फोरकास्ट है यहाँ पे चेक कर सकते हो। फिर इसके बाद है वर्कआउट पेज जो हमने अभी ऐड किया है। इसमें है walking, running, cycling, skipping, badminton, basketball, football, swimming, climbing, tennis, rugby, golf, yoga, workout, dancing, baseball, elliptical, indoor cycling, free training, rowing, outdoor running, skiing, bowling, dumbbell, situp, on foot, indoor walking, indoor run, cricket, kabaddi. अगर आपको किसी भी वर्कआउट को स्टार्ट करना है तो आपको उस पर टैप करना है, लेकिन उसके कॉर्नर में आपको मिलेगा थ्री डॉट का ऑप्शन। अगर आप उस पर टैप करोगे तो आप अपने जो गोल है सेट कर सकते हो, आपको कितना डिस्टेंस कवर करने तक इसे करना है, कितनी किलो कैलोरी बर्न होने तक आपको इसे करना है और कितने टाइम तक आपको करना है। आप जो गोल है उसे सेट कर सकते हो। अगर नहीं करना है तो कोई बात नहीं, आप डायरेक्ट टैप कीजिए, स्टार्ट हो जाएगा।
कितना टाइम हुआ है, आपका हार्ट रेट कितना चल रहा है, एनर्जी कितनी बर्न हुई है, कितने स्टेप्स आप चले हो, कितना डिस्टेंस आपने कवर किया है, आपका हार्ट रेट कौन से जोन में है, कितना है यहाँ पे शो करता है। और स्वाइप करोगे तो आप यहाँ से पॉज, रिज्यूम या फिर एंड कर सकते हो। आपको मिनिमम करना है एक मिनट के लिए, तब ये सेव होगा आपके ऐप में। अगर आपको इनमें से किसी भी शॉर्टकट्स को निकालना हुआ तो आपको लॉन्ग टैप करना है और माइनस के साइन पे टैप करना है और आप इस तरीके से इन्हें रिमूव भी कर सकते हो। और बैक जाने के लिए प्रेस कीजिए बटन पे और इस तरीके से आप फिर जो रखना चाहते हो यहाँ पे शॉर्टकट्स उन्हें रख सकते हो, ऐड कर सकते हो, रिमूव कर सकते हो। अब बात करते हैं मेन मेनू की। तो उसे एक्सेस करने के लिए आपको बटन पे प्रेस करना है और ये है मेन मेनू। इसमें पहला स्पोर्ट्स जो हम देख चुके हैं, इसके बाद है स्लीप, ये भी देख चुके हैं, हार्ट रेट ये भी देख चुके हैं, एस पी टू भी देख चुके हैं, एक्सरसाइज ये भी देख चुके हैं, वेदर भी देख चुके हैं, मैसेज भी देख चुके हैं, शटर भी देख चुके हैं, टाइमर भी देख चुके हैं, ब्रीथ, यहाँ पे आप जो ब्रीदिंग वर्कआउट है उसे कर सकते हो। आपको स्टार्ट करना है, आपको आठ बार इनहेल और एक्सहेल करना है, सांस लेनी है छोड़नी है, जैसे ये सर्कल बड़ा होता है छोटा होता है उस तरीके से आपको इनहेल और एक्सहेल करना है और हो जाएगा तब आपको बैक करना है। फिर इसके बाद है अलार्म्स का ऑप्शन। तो जो भी अलार्म आपने ऐड किए अपने आप में आपको यहाँ पे शो करेंगे, टाइम शो करेगा, डे, और आप यहाँ से उसे ऑन ऑफ भी कर सकते हो, आप देख सकते हो। हालांकि आप यहाँ से सेट नहीं कर सकते, अलार्म को सेट करना पड़ेगा आपको ऐप में, यहाँ से हालांकि आप उसे ऑन ऑफ कर सकते हो। फिर है प्लेयर, म्यूजिक प्लेयर हम देख चुके हैं। स्टॉप वॉच, तो आपको इस पर टैप करना है, स्टार्ट करना, ये है स्टॉप वॉच, लेकिन यहाँ पे लैब देने का ऑप्शन नहीं है। हालांकि आप इसे पॉज और यहाँ पे प्ले कर सकते हो। रिसेट करिए, बैक आइए और फिर फ्लैश लाइट जो हम देख चुके हैं। फाइंड my phone, तो ये काफी काम का फीचर है। अगर आपका फोन साइलेंट पे भी होगा फिर भी आप अपने फोन में रिंग कर सकते हो। टैप कीजिए, स्टॉप करने के लिए बैक करिए। तो ये कब काम आएगा, मान लो आपने अपने फोन को कहीं पे मिसप्लेस कर दिया है, कहीं पे रख दिया है, आपको मिल नहीं रहा है, तो आपका फोन अगर साइलेंट पे भी होगा फिर भी आप अपने फोन में रिंग कर सकते हो और अपने फोन को ढूंढ सकते हो। लेकिन ये कब काम करेगा, जब आपकी वॉच और जो फोन होगा दस मीटर के रेंज में होंगे तब। फिर है गेम्स, तो आपको मिलेंगे यहाँ पे तीन गेम्स, जिसमें है two zero four eight game, इसके बाद है थंडर बैटलशिप और फिर है यंग बर्ड और लास्ट में है अदर का ऑप्शन, मतलब सेटिंग्स जो हम ऑलरेडी देख चुके हैं। दोस्तों ये थे वो फीचर्स और सेटिंग्स जो आपको देखने मिलते हैं इस वॉच में। दोस्तों ये था इस वीडियो में। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।